हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Storm Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन अपने आप ही टच होने लग जाता है, यानी कि ऑटो टच करने लगता है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए अगर आप अपने फ़ोन के किसी भी ऐप को उंगली से आप दबा के रखिए तो आपका है ना ये छोटा सा पेज ओपन होता है। छोटे से पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है, इसे टैप करना है, या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है। तो आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। पहले तो आपको क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसे ओके करना है। आपका ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले तो फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है सर नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है, ठीक है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फोन में जो ऐप आपके अपडेट नहीं है उन सभी ऐप्स को अपडेट करना है। इसके लिए आपको जो है ना मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर में सबसे ऊपर ये राइट साइड के ऊपर प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। आपका जो है एक ये वाला पेज ओपन होगा, इसमें आपको ये मैनेज ऐप का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ना ये अपडेट अवेलेबल के नीचे सी डिटेल का अगर ऑप्शन दिखाई देता है, इसे टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको ये सबसे ऊपर अपडेट ऑल का बटन टैप करके इन सभी ऐप्स को अपडेट कर लेना है, जिससे ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है कि फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें रीस्टार्ट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। इससे फोन रीस्टार्ट करने से हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अगला काम ये करना है कि आपके फोन का जो स्क्रीन कार्ड होता है, जो टेम्पर कार्ड अपने फोन की स्क्रीन के और स्क्रीन के ऊपर आप जो चढ़वाते हैं ना टेम्पर कार्ड, इसे आपको एक बार चेंज कर लेना है। इससे भी ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे delete all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फोन की ऑटो टच की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना, अपना फोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फोन ऑटो टच कर रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।